आगे चलो चलो बैठ जाओ बैठ जाओ, सब लोग लाइन से बैठ जाओ। गुड मॉर्निंग एवरीवन, क्या हाल चाल? बढ़िया होना भी चाहिए। भोकाल मचा रहे हो एकदम, मचाते रहो, मचाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं rahul mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Oliveboard SSC exam में। उम्मीद करता हूं कि मैं लाइव हो गया हूं और आप मेरी आवाज मुझे देख पा रहे हैं, मेरी आवाज सुन पा रहे हैं और मुझे देख पा रहे हैं। तारीख है 23 फरवरी और आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs डेली सुबह 7 बजे आपके सामने हाजिर होते हैं। तो आज की Current Affairs आपके सामने हाजिर है। इससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, मजा आने वाला है आपको। अब आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं लेकर आ रहा हूं नौकरी वाला गुरुवार। नौकरी वाला गुरुवार यानी कि इस गुरुवार से एक ब्रांड न्यू सीरीज रोज हर गुरुवार को शाम 5 बजे मैं आपके लिए लेकर आऊंगा। इस के इसमें क्या होगा, जैसा कि नाम से थोड़ा सा आपको अंदाजा लग रहा है, नौकरी वाले गुरुवार में हम लोग करेंगे जो भी पिछले एक हफ्ते के दौरान आपकी नौकरियां आई होंगी, जो भी गवर्नमेंट जॉब आई होंगी, जहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं, उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आप उसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, उसका सिलेबस क्या है, एग्जाम कैसे होगा, क्या होगा, फलाना फलाना सारी जानकारी कभी-कभी नोटिफिकेशन पढ़ने पर समझ में नहीं आती, तो एकदम सही जानकारी आपको यहां पर उपलब्ध कराई जाएगी। अगर एक जॉब आएगी तो एक जॉब के बारे में बात करेंगे, 5-10 मिनट के अंदर खत्म कर देंगे। अगर दो आएंगी तो दो जॉब के बारे में बात करेंगे, अगर 10 जॉब आई होंगी तो दसों जॉब के बारे में हम लोग यहां पर बात करेंगे। तो ये है गुरुवार, नौकरी वाला गुरुवार। उम्मीद करता हूं ये आपको पसंद आएगा और कैसा लगने वाला है फिलहाल आप क्या इसमें और इंक्लूड करना चाहते हैं वो आप कमेंट सेक्शन पर लिखकर बता सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास एक नया सीजीएल का बैच आया हुआ है और अगर आप इसे ज्वाइन करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। निश्चित तौर पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा इस बैच के, इस बैच को लेने के बाद, क्योंकि आपको कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो प्रीवियस ईयर के एस्पिरेंट्स हैं वो भी इस बैच को ले सकते हैं क्योंकि इसमें सीजीएल टीयर 2 तक कवर किया जाएगा। ये बैच आपको मिलेगा एसएससी सुपर एलाइट में। एसएससी सुपर एलाइट की अगर हम बात करें तो जैसे ही आप Oliveboard का ऐप खोलेंगे आपको एक ऐसा विंडो नजर आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। एसएससी सुपर एलाइट में आपको SSC CGL, CHSL, CPO, MTS, CPO, GD, stenographer, ये सारे जितने भी हमारे कोर्सेज हैं वो सारे आपको मिल जाते हैं। यानी आपको सीएचएसएल का भी मिल जाएगा, आपको सीजीएल का भी मिल जाएगा, आपको मैथ का भी कोर्स मिल जाएगा, आपको रीजनिंग का भी कोर्स मिल जाएगा, आपको जीएस, मतलब एसएससी के अंदर जो कुछ भी पड़ा हुआ है वो सब कुछ आपको Oliveboard का मिल जाएगा। इसके अलावा आपको एसएससी सीजीएल के 40 टेस्ट मिलेंगे टीयर 1 के लिए, 80 टेस्ट मिलेंगे टीयर 2 के लिए, मैथ का 40 और इंग्लिश का 40। सीजीएल टीयर 2 के 45 पास्ट ईयर पेपर मिलेंगे, अवेलेबल फॉर्म 1 दिसंबर से मिल जाएंगे। और एसएससी सीएचएसएल जो है वो 30 टेस्ट मिलेंगे, सीपीओ के 20 टेस्ट मिलेंगे, एमटीएस के 20 टेस्ट मिलेंगे, जीडी कांस्टेबल के 20 टेस्ट मिलेंगे, जीडी कांस्टेबल 5 2021 के मेमोरी बेस्ड टेस्ट भी मिलेंगे, स्टेनोग्राफर के 10 टेस्ट मिलेंगे, सिलेक्शन पोस्ट के 5 टेस्ट मिलेंगे, मैट्रिक, ग्रेजुएट और हायर सेकेंडरी लेवल पे अलग अलग। एसएससी सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे 60 टेस्ट, यानी कि 60 टेस्ट अलग अलग, रीजनिंग का अलग, मैथ का अलग, जीएस का अलग, उस तरह से।
जीके के 120 प्लस टेस्ट मिलेंगे, जीके सप्लीमेंट्री 2500 क्वेश्चन का एक सेट अलग मिलेगा आपको। इसके अलावा एसएससी का कंप्लीट जीके नोट्स आपको कहीं से कुछ भी और लेने की जरूरत नहीं है, वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा। इसके अलावा 40 प्लस चैप्टर वाइज नोट्स भी आपको मिलेंगे। इसके साथ साथ मेरा संपूर्ण रीडिंग बैच भी आपको यहाँ पर मिलेगा। तो ये सारा का सारा आपको एसएससी सुपर एलाइट पैक के अंदर मिलता है। सारे वीडियो कोर्सेज होते हैं, सारे मॉक टेस्ट होते हैं, जो कुछ भी होगा, और अगले एक साल तक आने वाले सभी कोर्सेज आपको यहाँ पर फ्री में अवेलेबल होते रहेंगे, जो भी कोर्सेज यहाँ पर आते रहेंगे। और अगर आप इसे अभी ज्वाइन करते हैं तो कोड यूज करना है Rahul Sir, और इस कोड को यूज करने से ये प्राइस जो है काफी कम हो जाएगा। पूरा का पूरा प्राइस जो है वो 1819 रुपीज का हो जाएगा, यानी 1819 रुपए में आपको ये पूरा सब कुछ मॉक टेस्ट, वीडियो, जो कुछ भी है सब मिल जाएगा। ठीक है, अच्छा फिलहाल आज पकड़ लिया है। इसके अलावा रीडिंग बाय rahul mishra के नाम से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs की पीडीएफ आपको यहीं पर उपलब्ध होगी। ये जो Current Affairs मैं पढ़ाने जा रहा हूं ये पीडीएफ आपको यहीं पर उपलब्ध होगी। आइए कर लेते हैं आज के हमारे हेडलाइंस क्या है। इजराइल ने किया नौसेना वायु रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण। इंग्लिश क्लब चेल्सी ने 2021 फीफा क्लब विश्व कप चैंपियन जीत लिया है। भारत ओमान ने जोधपुर में द्विपक्षीय वायुसेना अभ्यास शुरू किया। गुजरात सरकार ने वर्ष 2022-27 के लिए नई जैव प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा की। छात्रों के कौशल को प्रखर करने के लिए असम सरकार शुरू करेगी प्रोजेक्ट आरोहण। बिहार सरकार 15 फरवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाएगी। मध्य प्रदेश सरकार ने संत रविदास स्वरोजगार योजना लॉन्च करने की घोषणा की। आईआईटी रुड़की ने लॉन्च किया किसान मोबाइल ऐप। नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला असम देश का पहला राज्य बना। सरकार ने राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान योजना को 2026 तक जारी रखने को मंजूरी दी है। ये रूसा है। भारतीय रेलवे कश्मीर में बना रहा है देश का पहला केबल रेल ब्रिज। हिमाचल प्रदेश का पहला जैव विविधता पार्क हुआ तैयार, biodiversity park in first, first biodiversity park in Himachal Pradesh. भारतीय महिला टीम की 31 वर्षीय बल्लेबाज वी आर वनिता ने संन्यास की घोषणा की है। चंडीगढ़ विश्वविद्यालय एनबीए मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय बना है नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रीडिटेशन। निंदा से घबराकर कभी अपना लक्ष्य ना छोड़ें, क्योंकि लक्ष्य मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है। हम सब अपने समाज में, अपने घर परिवार में ऐसे लोगों से घिरे हुए होते हैं जो शायद हमें आगे बढ़ते हुए नहीं देखना चाहते। हम कुछ भी अच्छा करने जाते हैं, वो बस कुछ ना कुछ बता देंगे, अरे ऐसा तो ये होगा, तुमसे ना हो पाएगा, ये होगा, वो होगा, फलाना ढिमका, बहुत सारी चीजें हमें सुनाई देती हैं। और अगर काफी समय से एग्जाम ना हो रहा हो तो ये चीजें और बढ़ जाती हैं कि भाई तुम इतने साल से तैयारी कर रहे हो, क्या हुआ तुम्हारा। भले उनके लड़के का कुछ ना हुआ हो, लेकिन दूसरे के लड़के का क्या हुआ वो उनको जानने में बड़ी दिलचस्पी रहती है।
तो कभी भी इन चीजों की वजह से, अगर आप केवल इस वजह से अपने लक्ष्य को छोड़ने जा रहे हैं, यार लोग क्या कहेंगे, या बहुत समय हो गया है, लोग बहुत ताने मारने लगे हैं, तो ये गलत है। ऐसा कभी मत करें, ये रीजन नहीं होना चाहिए। मैं ये कहूंगा कि अगर बाई चांस आप अपने लक्ष्य को कभी भी छोड़ते हैं तो उसके लिए कभी भी फाइनेंशियल रीजन नहीं होना चाहिए कि आपके पास पैसे नहीं है इसलिए आप अपना सपना अधूरा छोड़ रहे हैं, या फिर आपके आ, लोग आपको चिढ़ा रहे हैं, आपको निंदा कर रहे हैं इस वजह से। हाँ, कोई पारिवारिक मजबूरी आ जाए तो अलग बात है, अगर कोई मेडिकल इमरजेंसी आ जाए तो अलग बात है, तो अपने आप लक्ष्य को छोड़ सकते हैं, वो भी थोड़े समय के लिए। क्योंकि एक बार आपने लक्ष्य छोड़ा तो जितनी यात्रा आपने की है वो सारी की सारी वेस्ट हो जाएगी, जितनी मेहनत आपने की है वो सारी की सारी वेस्ट हो जाएगी, इसलिए उसको बचा करके रखिए। फिलहाल आइए कर लेते हैं प्रीवियस डे रिवीजन, और उम्मीद करता हूं कि मेरी बात आपको समझ में आई होगी कि निंदा से मत घबराएं। जिस जिस पर ये जग हंसा है उसी ने इतिहास रचा है। तो लोगों को हंसने दीजिए, लोगों का काम है हंसना, क्योंकि जब आप बन जाएंगे तो वही लोग कहेंगे, वही लोग आपके बगल में आएंगे। जो लोग आईएएस की तैयारी कर रहे होते हैं, लोग उनको बड़ी निंदा से देखते हैं जब तक वो तैयारी कर रहे होते हैं, अबे तुम्हारा नहीं होगा या हो जाएगा। और जैसे ही वो आईएएस बन जाएंगे या डिप्टी कलेक्टर बन जाएंगे या कलेक्टर बन जाएंगे, लोग उनके पीछे पीछे भागेंगे, अरे ये जो लड़का है ना ये हमारे गांव का है, गांव तक पहचान निकालेंगे, इवन शहर तक पहचान निकालेंगे कि हमारे कानपुर से वो आईएएस है। बिल्कुल बफरिंग हो रही है, लगता है एयरटेल वालों को गरिया दो। अच्छा, बफरिंग हो रही है, किसकी बफरिंग हो रही है? मेरी तरफ से कोई बफरिंग नहीं हो रही है। आओ फटाफट से देख लेते हैं प्रीवियस डे रिवीजन। अच्छा एक चीज और, कल मैंने एक कमेंट पढ़ा था कि सर आजकल आपने कंटेंट थोड़ा कम कर दिया है। जी नहीं, बिल्कुल कंटेंट कम नहीं किया है। जिस दिन आपका Current Affairs इस तरीके से चलता है, जिस दिन न्यूज ज्यादा होती है, 15, 16, 17 के आसपास हो जाती है, उस दिन मैं उसको 45 मिनट में कवर करने के लिए उस दिन मैं डिटेल्स कम करता हूं थोड़ी सी। जैसे अभी 2-3 दिन का Current Affairs कवर करा रहा हूं, आज आपका Current Affairs 19, 20, 21 का कवर हो जाएगा, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। कंटेंट कभी कम नहीं होगा, आप रोज देखते रहिए, रोज में इतना कंटेंट आपको मिलेगा कि आप याद नहीं रख पाओगे। ये गारंटी है मेरी कि महीने भर के अंदर आपको इतना कंटेंट मिल जाएगा कि आप उसे याद नहीं रख पाओगे, आपके दिमाग से बाहर निकलेगा। तो ऐसा करने का भी क्या फायदा कि दिमाग से बाहर निकलने लगे, तो उतना ही डालो जितना दिमाग में बना रहे। तो टेंशन मत लो, Current Affairs की जिम्मेदारी मेरी है और मैं पूरे दावे के साथ कहता हूं कि जो Current Affairs पढ़ाऊंगा वही पेपर में आएगा, क्योंकि केवल एक सोर्स से Current Affairs कलेक्ट नहीं करता हूं, कम से कम बीसियों सोर्स है मेरे पास जिससे मैं Current Affairs कलेक्ट करता हूं। फिलहाल विश्व सामाजिक न्याय दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आपको कल बताया था कि यह हर बार मनाया जाता है 20 फरवरी को। इसके अलावा एक और दिन बताया था, अंतरराष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है 21 फरवरी को। भारत के यूपीआई प्लेटफॉर्म को लागू करने वाला पहला देश कौन सा बना है? वो है नेपाल। डिफ एक्सपो 2022 का आयोजन 10 मार्च से 13 मार्च 2022 तक किस शहर में किया जाएगा? गांधीनगर गुजरात में किया जाएगा।
मुंबई में भारत की पहली वाटर टैक्सी सेवा का उद्घाटन किसने किया है? तो वाटर टैक्सी सेवा का उद्घाटन सर्बानंद सोनोवाल ने किया है। भारत ने 18 फरवरी 2022 को किस मिसाइल के नौसैनिक संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? वो है ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल। इसका परीक्षण अभी हाल ही में किया है। आंसर जरूर लिखते रहा करें, एबीसीडी जरूर करते रहा करें, क्योंकि आप लिखेंगे कमेंट सेक्शन पर, छपेगा दिमाग पर। तो ये तरीका है याद करने का, इसको याद करने की कोशिश करिए। आगे बढ़ते हैं। पूर्वोत्तर भारत का पहला रेसिंग ट्रैक कहां पर डेवलप किया गया है? वो है मिजोरम। भारतीय रेलवे की सबसे लंबी सुरंग टी फोर्टी नाइन का निर्माण किया गया है कश्मीर में, और इसकी लंबाई कितनी है? बारह दशमलव सात पांच आठ किलोमीटर। भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग। देश की पहली मोबाइल बायोसेफ्टी लैब का उद्घाटन कहां के किया है, कहां पे किया गया है? नासिक, महाराष्ट्र। देश की पहली बायोसेफ्टी लैब का उद्घाटन। हाल ही में जल जीवन मिशन से जुड़ने वाला कौन सा राज्य जिला सौवां जिला बन गया है? तो वो है चंबा, हिमाचल प्रदेश। मेटावर्स में प्रवेश करने वाला दुनिया का पहला बैंक कौन सा बना हुआ है? वो है जेपी मॉर्गन बैंक। साल 2022 के Dada Saheb Phalke international film festival में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है? वो है पुष्पा, झुकेगा नहीं। 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की 140वीं बैठक का आयोजन किस देश में किया जाएगा? भारत में किया जाएगा, वो भाई मुंबई, आमची मुंबई। वर्तमान आईसीसी टी ट्वेंटी टीम रैंकिंग में कौन सा देश टॉप पर आ गया है? तो आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में वेस्ट इंडीज को पटक के हराने के बाद इंडिया जो है वो टॉप पर चल रहा है। ठीक है, एक बार हो जाए शेयर, लाइक, सब्सक्राइब हो जाए, अरे कर लो कर लो, कोई टेंशन नहीं है, फ्री में है सब। आज के Current Affairs आपके सामने हाजिर हैं भौकाली तरीके से एकदम। पहला Current Affairs भाई साहब, ये है इजराइल। इजराइल ने क्या किया कि फरवरी 2022 में आयरन डोम के नौसैनिक संस्करण सी डोम का एक सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अब यह बात आ सकती है कि सी डोम है क्या? सी डोम या iron dome missile defence technology है। मिसाइल डिफेंस टेक्नोलॉजी अभी आपको याद होगा मई 2021 में फलस्तीन और इजराइल के में के बीच में लड़ाई हो गई गाजा पट्टी पर। वहां पर उनकी एक मस्जिद है, उसका नाम है अल अक्सा मस्जिद, अल अक्सा मस्जिद, अल अक्सा मस्जिद। यहां पर कुछ लोगों को प्रदर्शन करने से रोका गया और इसके बाद यहां पर लड़ाई हो गई। फलस्तीन ने दे रॉकेट, दे रॉकेट, दे रॉकेट, खूब रॉकेट छोड़े और लेकिन इजराइल पे एक भी रॉकेट नहीं गिरा क्योंकि आयरन डोम टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया। आयरन डोम टेक्नोलॉजी में एक सेंसर लगा होता है, जैसे कोई मिसाइल इसके ओर आ रही होती है, यहां से एक मिसाइल जाती है और इस मिसाइल को हवा में ही नष्ट कर देती है। इसी तरीके का एक छोटा संस्करण जो पानी वाले जहाज पर लगाया जा सके, इसको बोला गया है सी डोम। तो सी डोम के नौसैनिक संस्करण का परीक्षण किसने किया है? इजराइल ने किया है। इजराइल की बात करें तो अभी हाल ही में ड्रोन को नागरिक क्षेत्र में उड़ाने की अनुमति देने वाला विश्व का पहला देश। यानी कि ड्रोन को आप नागरिक क्षेत्र में बेधड़क उड़ाइए, बेधड़क सामान इधर से उधर ले जाइए, ऐसा करने वाला कौन सा पहला देश है? इजराइल जो है वो ड्रोन को नागरिक क्षेत्र में उड़ाने वाला या उड़ाने की अनुमति देने वाला विश्व का पहला देश है। इसके अलावा अभी हाल ही में यहां पर एक बहुत ही पुराने मानव की खोज हुई थी, नेसेर रामल्ला मानव बोला गया था। बहुत पुराना मानव, होमोसेपियन से भी पुराना मानव यहां पर खोजा गया था, उसको नेसेर रमल्ला मानव बोला गया। इजराइल में ही एक शहर है तेल अवीव। तेल अवीव को विश्व का सबसे महंगा शहर घोषित किया गया। अगर यहाँ पे आप रहेंगे, खाएंगे, पिएंगे तो महंगा, आपकी जेब ढीली हो सकती है, आपके जेब से पैसे निकल सकते हैं। तो तेल अवीव जो है ये विश्व का सबसे महंगा शहर है। इसके अलावा अली हाल ही में भारत और इजराइल ने 30 साल अपने डिप्लोमेसी संबंध पूरे होने के उपलक्ष्य में एक लोगो जारी किया। किसने जारी किया? भारत और इजराइल ने एक 30 साल अपने पूरे होने के डिप्लोमेसी संबंध यानी कि लोकतांत्रिक संबंध पूरे होने के उपलक्ष्य में अपना क्या किया, 30 साल का एक लोगो जारी किया। इसके अलावा इजराइल जो है वो भारत के साथ हाथ मिला रहा है कि भाई हम आपके जो 150 गांव हैं उनको विलेज ऑफ एक्सीलेंस के रूप में डेवलप करेंगे। किसके रूप में डेवलप करेंगे? विलेज ऑफ एक्सीलेंस के रूप में डेवलप करेंगे। विलेज ऑफ एक्सीलेंस के रूप में डेवलप करेंगे, ठीक है। विलेज ऑफ एक्सीलेंस के रूप में किसको डेवलप करेंगे? इजराइल के साथ हमने हाथ मिलाया है। इजराइल के वर्तमान समय में प्रधानमंत्री कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू चले गए, अब आ गए हैं नफ्ताली बेनेट। इजाक हरजोग जो है वो वर्तमान समय में राष्ट्रपति हैं। इजराइल की राजधानी जेरूसलम। मुद्रा मुझे आप बताएंगे, करेंसी मुझे कौन बताएगा? आप बताएंगे, ठीक है। हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और अभी आपको याद होगा कि भारत और इजराइल के बीच में, भारत और इजराइल नहीं, कई सारे देश के बीच में एक ब्लू फ्लैग ब्लू फ्लैग सैन्य अभ्यास हुआ। ब्लू फ्लैग सैन्य अभ्यास हुआ अभी हाल ही में इजराइल में। ये कहां पर आयोजित किया गया था? ये उबडा एयरबेस में आयोजित किया गया था। भारत और इजराइल के बीच में एक आपका एक्सरसाइज हुआ, सैन्य अभ्यास हुआ, ब्लू फ्लैग, ब्लू फ्लैग भारत और इजराइल के बीच में, ठीक है। चलो भाई करते हैं। सेकेल, सेकेल जो है वो इजराइल की मुद्रा है, क्या बात है। आगे बढ़ते हैं। तो इजराइल ने 21 फरवरी 2022 को एक नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली सी डोम का परीक्षण किया है। सी सी डोम जो है ये आयरन डोम का ही एक नौसैनिक संस्करण है। आगे बढ़ते हैं। अबू धाबी में आयोजित 2021 फीफा क्लब वर्ल्ड कप किसने जीता है? क्लब आप जानते हैं, मोहन बागान भारत का सबसे पुराना क्लब है। कुछ क्लब होते हैं जो फुटबॉल खेलते हैं, खिलाते हैं। तो उसी में अभी हाल ही में चेल्सिया ने, चेल्सी ने यहां पर फीफा क्लब वर्ल्ड कप जीत लिया है। चेल्सी ने फीफा का क्लब वर्ल्ड कप जीता है। ध्यान रखिएगा फीफा वर्ल्ड कप की बात नहीं हो रही, यहाँ पे फीफा क्लब वर्ल्ड कप हो रहा है। तो Chelsea FIFA club world cup जीतने वाली तीसरी अंग्रेजी टीम बन गई है, तीसरी इंग्लिश टीम बन गई है। चेल्सी ने पहली बार फीफा क्लब विश्व कप जीता है। चेल्सी और पाल्मरस के बीच फाइनल मैच अबू धाबी के कहां पर हुआ? अबू धाबी के मोहम्मद बिन जायद स्टेडियम में आयोजित किया गया था।
2021 फीफा क्लब विश्व कप फीफा क्लब का आपका 18वां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? 18वां संस्करण था। इसका आयोजन फीफा द्वारा 3 से 12 फरवरी 2022 तक संयुक्त अरब अमीरात में किया गया था। ब्राजील के फुटबॉलर थियागो सिल्वा को इस टूर्नामेंट का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक, तो हमने किसकी बात की? फीफा क्लब वर्ल्ड कप। किसने जीता? चेल्सी ने जीता। किसको हराया? पाल्मेरास को। किसको हराया? पाल्मेरास को। इसके अलावा फुटबॉल से जुड़ी हुई कुछ जानकारी और, इस अभी हाल ही में फीफा ने सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी के अवार्ड घोषित किए। वो किसको दिया गया? रॉबर्ट लेवांडोव्स्की को। ये बायर्न म्यूनिख पोलैंड से है। फीफा महिला खिलाड़ी के लिए एलेक्सिया पुटलेस को, एफसी बार्सिलोना स्पेन से है। Goalkeeper of the year Edouard Mendy. बाकी याद करने की जरूरत नहीं है, एक बार आप टीम जरूर याद कर लीजिएगा। FIFA fan award, fair play award, Denmark की राष्ट्रीय टीम को FIFA player FIFA fair play award दिया गया। सबसे फीफा खिलाड़ी रॉबर्ट लेवांडोव्स्की, सबसे महिला खिलाड़ी एलेक्सिया पुटलेस। इसके अलावा अभी हाल ही में भारत में कुछ ट्रॉफियां हुई, जैसे संतोष ट्रॉफी जो है वो इस बार सर्विसेज ने जीती पंजाब को हराकर। सर्विसेज ने जीती पंजाब को हराकर। संतोष ट्रॉफी किसने जीती थी? सर्विसेज ने जीती है। 2019 के बाद से कोरोना वायरस की वजह से नहीं हुई है संतोष ट्रॉफी। किसको हराया? पंजाब को हराया। किसको हराया? पंजाब। पंजाब के आगे कट बना रहा हूं, मतलब कि पंजाब को हराकर सर्विसेज ने जीती। आई लीग 2020, आई लीग जिसे सुपर लीग के रूप में भी जाना जाता है, ये गोकुलम केरला एफसी ने जीती थी। ये किसने जीती थी? गोकुलम केरला एफसी ने। पूरा फुटबॉल कवर करा रहा हूं। गोकुलम केरला एफसी ने जीती। किसने जीती? गोकुलम केरला एफसी ने। इसके बाद Indian super league 2020, Indian super league 2020 ये जीती है मुंबई सिटी ने। ये किसने जीती है? ये मुंबई सिटी ने जीती है। ये किसने जीती है? मुंबई सिटी ने। किसने जीती? मुंबई सिटी ने। अब डूरंड कप की बात करें तो डूरंड कप इस बार जीता है गोवा ने। इसके अलावा आपके विश्व स्तर पर जो मैच होते हैं, जैसे फीफा की बात करें तो फीफा वर्ल्ड कप अभी 2022 में प्रस्तावित है। ये कहां पर होगा 2022 में? फीफा वर्ल्ड कप 2022 आपका होगा कतर में। कहां पर होगा? कतर में। फीफा वर्ल्ड कप 2022 आपका कहां पर होगा? कतर में। कतर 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 में, ठीक है। और फीफा वर्ल्ड कप 2026 कहां पर होगा? ये आपका यूएसए में प्रस्तावित है। कहां पर प्रस्तावित है? यूएसए में। फीफा 2018 कहां हुआ था? रसिया में हुआ था। फ्रांस ने क्रोएशिया को हराया था। फ्रांस ने क्रोएशिया को हराया था। अभी हाल ही में यूरो कप हुआ। यूरो कप किसने जीता था? यूरो कप 2021 आपका जीता था इटली ने, इंग्लैंड को हराकर। इटली ने किसको हराकर जीता था? इंग्लैंड को हराकर। कोपा अमेरिका कप किसने जीता? Copa America cup, Copa America cup आपका किसने जीता? कोपा अमेरिका कप आपका जीता था अर्जेंटीना ने। अर्जेंटीना ने किसको हराया था? ब्राजील को हराया था। ब्राजील ब्राजील। कोपा अमेरिका कप किसने जीता? अर्जेंटीना ने जीता। और क्या बता सकते हैं? फीफा का मुख्यालय कहां पर है? फीफा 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 का मुख्यालय कहां पर है? फुल फॉर्म ना पूछो, इसका फ्रेंच में होता है, फुल फॉर्म आएगा भी नहीं। फीफा का मुख्यालय कहां पर है? फीका फीफा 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 फूफा का मुख्यालय कहां पर है? फूफा का मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। वर्तमान समय में इसके हेड कौन है? इसके हेड है Gianni Infantino. Gianni Infantino, Gianni Infantino जो है वो इसके हेड है, जियानी इन्फेंटिनो। अच्छा, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के हेड कौन है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के हेड है Praful Patel. All India football federation के हेड कौन है? प्रफुल्ल पटेल। क्या पूछेगा? झुकेगा नहीं अपन, अपन झुकेगा नहीं। क्या पूछेगा? अपन कतई नहीं झुकेगा, ठीक है। तो ये भाई साहब सब लोग एक एक बात इसको समझ लो। ज्ञानी इन्फेंटिनो जो है वो फीफा के हेड है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। यूरो कप इटली ने जीता था, कोपा अमेरिका कप अर्जेंटीना ने जीता था, फीफा 2022 कतर में होगा, 2026 यूएसए में होगा। डूरंड कप गोवा ने जीता है, Indian super league Mumbai city ने जीता है, आई लीग गोकुलम केरला एफसी ने जीता है, संतोष ट्रॉफी सर्विसेज ने जीता है। और एक बात, और एक बात रह गई, एक बात और रह गई, एक बात और रह गई, बात निकली है तो दूर तक जाएगी। Africa cup of nation, Africa cup of nation अभी किसने जीता? अफ्रीका कप ऑफ नेशन अभी किसने जीता? इजिप्ट को हरा करके जीता है। किसने जीता है? सेनेगल ने जीता है। सेनेगल ने अफ्रीका कप ऑफ नेशन जीता है। फुटबॉल से जुड़ी हुई प्रतियोगिता है, याद रखिएगा। सेनेगल से जिबूती तक बनाई जा रही है आपकी great wall of Africa. Africa cup of nation किसने जीता है? बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, सेनेगल ने जीता है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगली जानकारी। भारत और किस देश ने पांच दिवसीय द्विपक्षीय वायुसेना अभ्यास ईस्टर्न ब्रिज सिक्स का आयोजन किया? तो ईस्टर्न ब्रिज सिक्स जो है ये भारत और ओमान के बीच में आयोजित हो रहा है। ये किसके बीच में आयोजित हुआ? भारत और ओमान के बीच में इसका आयोजन किया गया। भारत और ओमान के बीच में आयोजन किया गया। ओमान की राजधानी क्या है? ओमान की राजधानी है मस्कट। और भारत का जो सबसे बढ़िया डिफेंस साथी है ना वो ओमान है। भारत और डिफेंस के, भारत और ओमान के रिश्ते बहुत अच्छे हैं, मतलब इतने अच्छे हैं कि ओमान हमें अपने यहां से लड़ने की इजाजत तक दे सकता है। अगर हम चाहें तो ओमान से लड़ सकते हैं। फिलहाल ओमान की राजधानी मस्कट है। और हैथम बिन तारिक, हैथम बिन तारिक, हैथम बिन तारिक, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख जो है वो इसके क्या है? हैथम बिन तारिक जो है वो वर्तमान समय में इसके सुल्तान है। ओमान के सुल्तान 2020 में, ओमान के सुल्तान 2020 वाले गांधी शांति पुरस्कार पाए हैं। उनका नाम था Qaboos bin al Said, Qaboos bin al Said. Qaboos जो है अब ताबूत में बंद है क्योंकि अब ये इस दुनिया में नहीं है। तो काबूस बिन अल सैद को 2020 का गांधी शांति पुरस्कार दिया गया था। कौन सा पुरस्कार दिया गया था? गांधी पीस प्राइज या गांधी शांति पुरस्कार दिया गया था। गांधी शांति पुरस्कार किसको दिया गया था? 2020 का काबूस बिन अल सैद को दिया गया था। 2019 का शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश वालों को दिया गया था।
इसके अलावा बात करें भारत और ओमान के बीच में कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है। भारत और ओमान के बीच में नसीम अल बहर, नसीम अल बहर, नसीम अल बहर, नसीम अल बहर, ये भारत और ओमान के बीच में होने वाला नेवल एक्सरसाइज है। यानी कि भारतीय नौसेना और ओमान की नौसेना जब आपस में एक्सरसाइज करती है तो नसीम अल बहर के रूप में करती है। और अल नगाह, अल नजाह भी पढ़ेंगे, अल नगाह भी पढ़ेंगे। अल नगाह जो है ये आर्मी एक्सरसाइज है जो भारत और ओमान के बीच में होता है। और भारत और वायुसेना जो होता है वो इससे नाम दिया गया है ईस्टर्न ब्रिज। भारत और ओमान के बीच में जो वायुसेना अभ्यास होता है उसको नाम क्या दिया गया है? Eastern bridge. अल नगाह जो है ये आपका आर्मी एक्सरसाइज है, नसीम अल बहर जो है वो नेवी एक्सरसाइज है। अल नगाह का तीसरा संस्करण 2019 में आयोजित किया गया था, उसके बाद से अल नगाह का आयोजन नहीं हो पाया है कोरोना वायरस पेंडेमिक की वजह से। तो भारतीय वायुसेना और रॉयल एयरफोर्स ऑफ ओमान ने पांच दिवसीय द्विपक्षीय वायुसेना अभ्यास ईस्टर्न ब्रिज शुरू किया या 21 से 25 फरवरी तक जोधपुर वायुसेना में से स्टेशन पर आयोजित किया जाएगा। कहां पर किया जाएगा? जोधपुर वायुसेना स्टेशन पर आयोजित किया जाएगा। ये इस अभ्यास का कौन सा संस्करण है? छठा संस्करण है। कहां पर आयोजित हो रहा है? आपका जोधपुर में। किसके किसके बीच में? भारत और ओमान के बीच में। नाम क्या है? ईस्टर्न ब्रिज। ईस्टर्न ब्रिज नाम में पहले ही लिखा हुआ है ईस्टर्न ब्रिज सिक्स लिखा हुआ है इसके आगे ईस्टर्न ब्रिज सिक्स, तो छठा संस्करण है। तो दोनों वायुसेनाओं के बीच में आपका यहां पर यह अभ्यास बढ़ाएगा। अच्छा, अभी हाल ही में चीरू नाम का एक अभ्यास हुआ, अभी हाल वाले भी देख लेते हैं। चीरू नाम का भी एक अभ्यास हुआ। चीरू किसके किसके बीच में हुआ? चाइना, ईरान और रशिया। ये कहां पर आयोजित किया गया? ओमान की घाटी में। ये कहां पर आयोजित किया गया? ओमान की घाटी में, यानी गल्फ ऑफ ओमान में। याद रखेंगे चीरू जो है ये आपका चाइना, ईरान और रशिया के बीच में आयोजित हुआ ओमान की घाटी में। सी ड्रैगन, सी ड्रैगन नाम का भी एक अभ्यास हुआ, समुद्री अभ्यास सी ड्रैगन। सी ड्रैगन में कितने देशों ने भाग लिया? सी ड्रैगन, सी ड्रैगन में आपका छह देशों ने भाग लिया। और ये कहां पर आयोजित किया गया था? ये पोर्ट ऑफ गुआम में आयोजित किया गया। पोर्ट ऑफ गुआम कहां पर है? ये फिलीपाइंस में। सी ड्रैगन कितने देशों के बीच में आयोजित हुआ? छह देशों के बीच में। छह देश कौन कौन से? क्वाड। छह देश कौन कौन से? क्वाड। क्वाड यानी आप जान गए, एक है कनाडा, एक है आपका साउथ कोरिया। कनाडा और साउथ कोरिया, कनाडा और साउथ कोरिया भी इसमें शामिल हुए थे। कनाडा और साउथ कोरिया, क्वाड समझ गए। सी ड्रैगन में चाइना नहीं है, ड्रैगन है लेकिन चाइना नहीं है, समझिएगा। क्वाड, क्वाड का मतलब क्या हुआ? क्वाड का मतलब हुआ भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका। भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका। हाँ, बिल्कुल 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 अच्छे से याद रखिए। अच्छा, पानेक्स नाम का एक एक्सरसाइज हुआ। पानेक्स कहां हुआ? पुणे में हुआ। पानेक्स एक्सरसाइज जो है ये हमारी जो डिजास्टर फोर्स है, NDRF, NDRF national disaster rescue force, national national disaster response force, NDRF के वर्तमान समय में हेड कौन बनाए गए हैं? अभी हाल ही में अतुल करवाल जो है वो एनडीआरएफ के हेड बनाए गए। तो भारत और बिमस्टेक देशों के बीच में ये अभ्यास का आयोजन हुआ। इस बार इसका आयोजन कहां पर किया गया? इस बार इसका आयोजन पुणे में किया गया। पिछले बार इसका आयोजन उड़ीसा में किया था, भुवनेश्वर में। तो पानेक्स एक्सरसाइज जो है ये डिजास्टर फोर्सेस के बीच में है। अच्छा, एक्वेरिन का भी अभी आयोजन हुआ। एक्वेरिन किस देश के बीच में होता है? एक्वेरिन जो है ये इंडिया और मालदीव के बीच में होता है। भारत और मालदीव, मालदीव जो है मा, नाम इसका मालदीव है लेकिन माल सारा सारा का सारा ये भारत से ही लेता है। एक्वेरिन, एक्वेरिन का कौन सा संस्करण था? ग्यारहवां संस्करण था और ये इंडिया और मालदीव के बीच में आयोजित हुआ। कहां पर आयोजित हुआ? मालदीव में एक आइलैंड है कद्दू आइलैंड, मालदीव में एक आइलैंड है कद्दू आइलैंड, वहां पर इसका आयोजन किया गया। तो ये अभी हाल वाले, ठीक है। मिलन एक्सरसाइज अभी होगा, कहां पर होगा? विशाखापट्टनम में। छियालीस लो, लोगों को आमंत्रित किया गया है। मिलन एक्सरसाइज के लिए कितने लोगों को आमंत्रित किया गया है? छियालीस लोग, ठीक है। इसके अलावा एक मैंने आपको स्लाइड प्रिपेयर करके दे रखी है जिसमें पिछले साल के दौरान सारे एक्सरसाइज उपलब्ध है। आप कहो तो मैं इसको एक्सप्लेन कर दूं या फिर आप इसे पढ़ लेना। आप जब इसे पढ़ोगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा। जैसे मालाबार एक्सरसाइज पच्चीसवां संस्करण पोर्ट ऑफ गोवा में क्वाड देशों के बीच हुआ। एक्सरसाइज समुद्र शक्ति इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में थर्ड संस्करण सुंडा स्ट्रेट में आयोजित हुआ। सूर्य किरण पंद्रहवां संस्करण इंडिया और नेपाल के बीच में पिथौरागढ़ यूके में आयोजित हुआ। चौदहवां साल झांडी नेपाल में हुआ था। एक्सरसाइज मित्र शक्ति इंडिया और श्रीलंका के बीच में आठवां संस्करण श्रीलंका होस्ट कर रहा, सातवां पुणे में हुआ था। तो ये पूरा का पूरा आप इसे ऐसे पढ़ सकते हैं, शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है। इसकी फोटो खींच लो, चाहे तो रीजनिंग बाय rahul mishra के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है वो ज्वाइन कर लो, वहां पर मिल जाएगा, कर लेंगे, ठीक है, कर लोगे, कर दीजिए। अरे थोड़े थोड़े याद करो, सब मत याद करना एक साथ, अभी ज्यादा हो जाएगा तो थोड़ा थोड़ा याद रखो, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए। पासिंग एक्सरसाइज बहुत सारे देश, अभी जापान के साथ हुआ, उससे पहले हमारा थाईलैंड के साथ हुआ था। पासिंग एक्सरसाइज में क्या होता है, ये कोई एक्सरसाइज नहीं होता। पासिंग एक्सरसाइज में हमारे देश का जहाज उनके बंदरगाह में जाता है, उनके देश का जहाज उन, उनके देश का जहाज हमारे बंदरगाह पे। तो, तो अभी इंडिया और जापान के बीच में हुआ था और वो बंदरगाह देखकर लौट आता है कि भाई मान लो कभी युद्ध की स्थिति आई तो पता तो चले गोला बारूद कहाँ रखा हुआ है, ठीक है। तो पासिंग एक्सरसाइज याद करने की जरूरत नहीं है, ये नाम वाले याद करा करो। अब आओ अगली बात, अगले सवाल पर देखते हैं। देखो क्या है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने वर्ष 2022-27 के लिए एक नई जैव प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा की है। यहां पर आप देख पा रहे हैं, किसी को पहचान पा रहे हैं? नहीं पहचान पा रहे, चलो कोई बात नहीं। तो ये जो बायोटेक्नोलॉजी नीति है ये किसने शुरू करी है? गुजरात सरकार ने। बायोटेक्नोलॉजी नीति में क्या किया जाएगा? जो लोग भी बायोटेक्नोलॉजी से जुड़े हुए हैं या उसके बारे में मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं या उससे जुड़े हुए सेक्टर में, उनको सब्सिडी प्रदान की जा रही है। इस नीति के तहत अगर आपके पास 200 करोड़ रुपए से कम का पूंजी निवेश वाला एमएसएमई है तो आपको 40 करोड़ रुपए तक की सहायता दी जा सकती है। अगर आपके पास 200 करोड़ रुपए से अधिक के पूंजी निवेश वाले एमएसएमई हैं तो जितना भी आपका पूंजीगत व्यय होगा, यानी जितना भी आप इन्वेस्ट करने जा रहे होंगे, उसका 25% तक आप सरकार से ले सकते हैं, 200 करोड़ से अधिक वाले एमएसएमई। लेकिन अगर आपके पास 200 करोड़ रुपए से अधिक का पूंजी निवेश वाली बड़ी परियोजनाएं हैं, मेगा परियोजनाएं हैं, तो आपको 15% तक की सहायता मिलेगी। इस नीति का मुख्य उद्देश्य राज्य में निवेश को आकर्षित करना है और युवाओं के लिए रोजगार अवसर पैदा करना है। तो गुजरात सरकार क्या लेकर के आई है? अभी कुछ समय पहले ये सोलर नीति लेकर के आई थी। सोलर, जो लोग भी सोलर मैन्युफैक्चर करना चाह रहे थे, सोलर से जुड़ी हुई काम करना चाह रहे थे, उनको सब्सिडी दी गई थी। यहां पर बायोटेक्नोलॉजी को लेकर के आए हैं ताकि बायोटेक्नोलॉजी से जुड़े हुए सेक्टर जो है वो गुजरात में डेवलप हो सके। ठीक, तो यहां पर अब मामला चलता है गुजरात के बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको कल ही बताया था कि 12वां डिफेंस एक्सपो जो होगा वो कहां पर होगा? गुजरात के गांधीनगर में आयोजित किया जाएगा। पिछली बार पिछली बार ये कहां पर आयोजित किया गया था? 11वां लखनऊ में आयोजित किया गया। और इसकी जो थीम रहेगी, इसका जो टैगलाइन रहेगा वो रहेगा पाथ टू प्राइड, यानी कि गर्व के लिए रास्ता, path to path to pride. State ने अभी हाल ही में, यानी गुजरात सरकार ने लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में टॉप किया। वतन प्रेम योजना, जो एनआरआई हैं और गुजरात सरकार की मदद करना चाहते हैं वो वतन प्रेम योजना के अंतर्गत कर सकते हैं। राष्ट्रीय समुद्री संग्रहालय, ये अभी हाल ही में गुजरात सरकार ने आपका टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में डेवलप किया है और ये पुर्तगाल सहयोग से, यानी पोर्तुगल की सरकार के सहयोग से डेवलप किया गया है। गुजरात के लोथल बंदरगाह पे राष्ट्रीय समुद्री संग्रहालय बनाया गया है। इसके अलावा स्टेट रन एनटीपीसी, यानी कि जो स्टेट एनटीपीसी है गुजरात सरकार के अंतर्गत, वो रन ऑफ कच्छ, यानी कि आपका गुजरात में जो कच्छ का रन है वहां पर दुनिया का सबसे बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा 4.75 गीगावाट का एक सोलर पार्क डेवलप करने जा रही है। इसके अलावा विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम गुजरात का नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम है। गुजरात सरकार ने कमलम का नाम, ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या कर दिया था? कमलम कर दिया था। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स की बात करें तो उसमें भी गुजरात जो है वो टॉप पर आया था। गुजरात की बात करते हैं, गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर।
सीएम है भूपेंद्र पटेल, गवर्नर है आचार्य देवव्रत। मैरीगोल्ड यानी गेंदा फूल, ससुराल गेंदा फूल, यहाँ का गेंदा जो है वो आपका स्टेट फ्लावर है। मैंगो आम जो है वो स्टेट फ्रूट है। एशियाटिक लायन गिर के शेर नहीं देखे तो आपने क्या देखा? एशियाटिक लायन जो है वो बब्बर शेर गुजरात का आपका स्टेट एनिमल है। स्टेट बर्ड की बात करें तो ग्रेटर फ्लेमिंगो है। स्टेट ट्री की बात करें तो बनियान यानी बरगद का पेड़ है। डांस की बात करें तो भवई, डांडिया, गरबा, टिप्पानी ये प्रमुख डांस फॉर्म है। गिर, वेलावादर, वसंदा। स्टेटहुड डे की बात करें तो 1 मई 1960 को गुजरात पूर्ण राज्य का दर्जा पाता है। आपके टोटल 33 जिले आपको गुजरात में देखने को मिलेंगे। लोकसभा में 26 सीटें हैं और राज्यसभा में 11 सीटें हैं। अब आपको लगता है सर ये कैसे कैसे याद करें, एक बार में दो या तीन चीजें याद किया करिए। जैसे इस टाइम आप क्या याद करें, जैसे मुझे लगता है कि ये आपको पता होगा, ये आपको पता होगा, ये भी आपको पता होगा, तो आज आप याद कर लो कि यहां पर 33 जिले हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं और 1 मई 1960 को स्टेटहुड डे बनाया गया। क्योंकि ये 11, 12, 13 नंबर जो है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे जरूर पूछे जाएंगे। ठीक है, हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। छात्रों के कौशल को बढ़ाने के लिए किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट आरोहण शुरू किया है? तो ये असम सरकार ने शुरू की है, ज्यादा डिटेल में नहीं लेंगे इसको। प्रोजेक्ट आरोहण एक ऐसी स्कीम है जिसके अंतर्गत छात्रों को 4 वर्ष तक ट्रैक किया जाएगा, उनको एक 4 वर्षीय पाठ्यक्रम के अंतर्गत रखा जाएगा, जिसमें उनके अंदर पढ़ाई के साथ साथ जो गरीब छात्र हैं, जो अपना हायर एजुकेशन नहीं कर पाते हैं, उनको यहां पर डेवलपमेंट यानी स्किल डेवलपमेंट किया जाएगा। तो ये कितने वर्ष का पाठ्यक्रम है? 4 वर्ष का पाठ्यक्रम है। तो 4 वर्षीय कार्यक्रम होगा और प्रोजेक्ट आरोहण इसको नाम दिया गया है। एक ऐसी पहल है जो दूरस्थ ग्रामीण और गरीब परिवारों के प्रतिभाशाली छात्रों को पहचान करेगी, उनके एकेडमिक कैरियर की निगरानी करेगी और एक वेब पोर्टल भी शुरू किया गया है। यानी अगर आप एक बार इसके अंदर सेलेक्ट हो गए तो आपको ये कुछ ना कुछ बनाकर ही छोड़ेंगे। तो ये है प्रोजेक्ट आरोहण, किस सरकार ने शुरू किया है? असम सरकार ने शुरू किया है। एक और जानकारी असम से है, नदियों के लिए night navigation mobile app launch करने वाला कौन सा पहला राज्य बन गया है? तो यह है असम। और असम में याद करिएगा आईआईटी मद्रास ने ये ऐप इनको डेवलप करके दिया है कि जो नदियां हैं, जैसे कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो काफी बड़ी नदी है, उसमें अगर कोई नेविगेट करता है, उसमें अगर कोई चलता है तो वो कहां पर है, एक तरह का समुद्री जीपीएस हो जाएगा ये। तो ये नेविगेशन को ट्रैक करने के लिए असम सरकार ने रात में नदियों पर नेविगेशन के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इसे night navigation mobile app launch करने वाला असम भारत का पहला राज्य है। इसे किस किसने डेवलप किया है? आईआईटी मद्रास के वैज्ञानिकों के सहयोग से इसको डेवलप किया गया है। इसके अलावा बिहार सरकार ने शहीद दिवस की तिथि को मनाने की घोषणा की है। बिहार सरकार ने 15 फरवरी 1932 को एक घटना घटी कि एक जगह थी, नाम नहीं याद आ रहा है मुझे, अभी देख लेते हैं, नाम था वहां का तारापुर के थाना में, थाना भवन में झंडा फहराने गए की योजना बनी कि चलो 15 फरवरी को वहां पे झंडा फहराया जाएगा 1932 को। जलियांवाला बाग हो चुका था इससे पहले।
तो वहां पर गए और वहां पर झंडा फहराने की कोशिश की, जिसकी वजह से वहां पर काफी सारी भीड़ इकट्ठा हो गई और उन्होंने पुलिस बल पर पथराव कर दिया और पुलिस ने गोलियां चला दी, जिसमें कई सारे लोग जो है वो शहीद हो गए थे। चौंतीस स्वतंत्रता सेनानियों की मृत्यु हो गई। तो ये भी एकदम जलियांवाला बाग जैसा हत्याकांड था, लेकिन इसके बारे में ज्यादा लोगों को पता नहीं है। तो बिहार सरकार ने शहीद दिवस के रूप में इसको मनाने की घोषणा की है। भारत में पता है आपको सात शहीद दिवस मनाए जाते हैं। भारत में राज्य स्तर या केंद्र स्तर पर सात शहीद दिवस मनाए जाते हैं, जिसमें से 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी जी की हत्या की गई थी, इसलिए महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि के रूप में भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि के रूप में भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी दी गई थी, इसीलिए इसे भी शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। ये किसके लिए है? शहीद भगत सिंह की याद में मनाया जाता है। ये किसके लिए मनाया जाता है? शहीद भगत सिंह की याद में मनाया जाता है। उन्नीस मई, उन्नीस मई, उन्नीस मई को क्या हुआ था? 19 मई को बंगाली मूवमेंट हुआ था बराक वैली में, एक बंगाल आंदोलन हुआ था। बराक वैली कहां पर है? ये आसाम में है। उस टाइम आसाम सरकार ने क्या किया? आसाम सरकार ने आसामी यानी असमिया भाषा को राज्य की आधिकारिक भाषा का दर्जा दे दिया, जबकि वहां पर बहुत ज्यादा जनसंख्या थी वो बंगाली थी। तो बंगाल के लोग वहां पर मूवमेंट करने लगे। जब बंगाल के लोग वहां पर मूवमेंट करने लगे तो पुलिस द्वारा उनके ऊपर गोलियां चला दी गई थी, जिसकी वजह से कई लोग शहीद हो गए थे। इसीलिए बराक वैली में बंगाल आंदोलन के याद में, बंगाली आंदोलन के याद में भाषा शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? भाषा शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। कौन सा शहीद दिवस है? ये भाषा शहीद दिवस है। कहां पे हुआ था? आसाम में हुआ था। भाषा शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब? 19 मई को। कब मनाया जाता है? 19 मई को 1961 को यह घटना घटी थी 1961 में। 21 अक्टूबर, 21 अक्टूबर, 21 अक्टूबर पुलिस मार्टिर डे। एक जगह है कॉन्ग, कोंका पास दर्रा, कोंका पास, वहां पर क्या हुआ? सीआरपीएफ की एक बटालियन पर कुछ चाइनीज सेना ने, सैनिकों ने हमला कर दिया था, जिसमें कई जवान हमारे शहीद हो गए थे। तो उसकी याद में पुलिस मार्टिर डे, इसे पुलिस शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसे किस दिवस के रूप में मनाते हैं? पुलिस शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। पुलिस शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। पुलिस शहीद दिवस के रूप में कब मनाते हैं? 21 अक्टूबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को यह घटना घटी थी 1959 में। सत्रह नवंबर, 17 नवंबर को लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय के ऊपर लाठी चार्ज किया गया था। लाला लाजपत राय जी की मृत्यु हुई थी। लाला लाजपत राय जी को पंजाब शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि पंजाब का लॉयन कहा जाता था, पंजाब का शेर कहा जाता था, पंजाब केसरी कहा जाता था इनको। तो पंजाब केसरी 17 नवंबर लाला लाजपत राय जी की मृत्यु के उपलक्ष्य में इसको मनाया जाता है। 19 नवंबर रानी लक्ष्मीबाई सन अठारह सौ सत्तावन की खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी लक्ष्मीबाई के शहादत दिवस के रूप में मनाया जाता है।
एमपी में इसे शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। एमपी में यानी मध्य प्रदेश में इसमें शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। 24 नवंबर को गुरु तेग बहादुर, औरंगजेब ने इनकी हत्या करवा दी थी। गुरु तेग बहादुर, गुरु तेग बहादुर जो सिखों के नौवें गुरु थे, उनकी स्मृति के दिवस के रूप में मनाते हैं शहीद दिवस, गुरु तेग बहादुर शहीदी दिवस। तो सात शहीद दिवस हैं जो मैंने आपको बता दिए हैं और ये आपके मनाए जाते हैं मार्टिर डे के रूप में, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ठीक है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। किसानों को ब्लॉक स्तर पर मौसम की जानकारी देने के लिए किसान ऐप किस आईआईटी ने लॉन्च किया है? ये वही आईआईटी है जिसने आपका भूकंप अलर्ट ऐप बनाया था। भूकंप अलर्ट ऐप किसने बनाया था? आईआईटी रुड़की ने। और भूकंप अलर्ट ऐप को लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा है? उत्तराखंड है। भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च करने वाला। तो आईआईटी रुड़की ने एक और ऐप डेवलप किया है, किसान ऐप। इसके जरिए क्या होगा, किसान अपने खंड स्तर पर मौसम की जानकारी ले पाएंगे। यानी अगर अभी भी आप अपने मौसम की जानकारी ले पाते हैं तो अपने एरिया के स्तर पर नहीं ले पाते हैं, आप कहां पे लेते हैं? पूरे कानपुर का मौसम आपको पता चलेगा, पूरे लखनऊ का मौसम आपको पता चलेगा। लेकिन आप इसके जरिए पर आप अपने ब्लॉक लेवल पर जानकारी ले पाएंगे खंड स्तर पर। तो ये है आईआईटी रुड़की। कौन सा आईआईटी है? IIT Roorkee. IIT Roorkee agromet advisory service के प्रसार के लिए किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। 19 फरवरी 2022 को ग्रामीण कृषि मौसम परियोजना के तहत जल संसाधन विकास एवं प्रबंधन विभाग आईआईटी रुड़की में एक क्षेत्रीय किसान जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया था। क्षेत्रीय रिमोट सेंसिंग की वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर खुशबू मिर्जा ने इस ऐप को विकसित किया है। सरकार ने राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान रूसा योजना को कब तक जारी रखने की बात की है? तो रूसा जो है ये 2013 में शुरू की गई थी। रूसा योजना कब शुरू की गई थी? 2013 में शुरू की गई थी और अभी हाल फिलहाल इसको 2026 तक बढ़ाया गया है। 31 मार्च 2026 तक इस योजना को बढ़ा दिया गया है। इस योजना में और ज्यादा प्रस्ताव आ गए हैं, बारह हजार नौ सौ उनतीस करोड़ रुपए का खर्च और आ गया है। आठ हजार एक सौ बीस करोड़ रुपए और राज्यों का हिस्सा चार हजार आठ सौ आठ करोड़ रुपए रहेगा। केंद्र सरकार आठ हजार एक सौ बीस रुपए देगी। रूसा योजना उच्चतर शिक्षा के लिए डेवलपमेंट करना है, यानी कि अगर आप हायर एजुकेशन में जाते हैं, जैसे आपको याद होगा बीटेक एटेक करते हैं या एमबीए वगैरह आप करते हैं, तो आपको समाज कल्याण की तरफ से स्कॉलरशिप मिलती है, वो इसी योजना के अंतर्गत मिलती है, रूसा योजना के अंतर्गत ही आपको मिलती है। तो राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान के अंतर्गत ये एक केंद्र प्रायोजित योजना है जिसके जरिए आपको स्कॉलरशिप वगैरह दी जाती है। भारतीय रेलवे जम्मू कश्मीर में भारत का पहला केबल रेल रेल ब्रिज बना रहा है। इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई जो है कि वो चार सौ तिहत्तर दशमलव पच्चीस मीटर लंबी होगी। ये कहां पर बनाया जा रहा है? कश्मीर में ही बनाया जा रहा है। कश्मीर में भारतीय रेलवे भारत का पहला केबल रेल ब्रिज बना रही है। कटरा बनियार रेलवे ट्रैक को काफी अच्छे से डेवलप किया जा रहा है। वो सुरंग जो बनाई गई थी वो भी कटरा बनियार रेलवे ट्रैक पर ही बनाई गई। कुल मिलाकर वैष्णो देवी को प्रॉपर कनेक्टिविटी प्रोवाइड प्रोवाइड की जा रही है। तो जम्मू कश्मीर में माता वैष्णो देवी के आधार पर शिविर कटरा और रियासी के बीच में एक अंजी ब्रिज बनाया जा रहा है और ये चार सौ तिहत्तर मीटर रेलवे ब्रिज है। तो रेलवे के मुताबिक देश का पहला केबल रेलवे ब्रिज चार सौ तिहत्तर दशमलव पच्चीस मीटर लंबा बनाया जाए, जो कटरा से रियासी को कनेक्ट होगा। इस ब्रिज में छियानवे केबल के सपोर्ट से बनाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हिमालय की विलुप्त हो रही जड़ी बूटियों के संरक्षण के लिए अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश में एक बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाया गया है। पार्क से जुड़ी हुई कई सारी चीजें हैं, जैसे फटाफट से बताइए कि देश का पहला फायर पार्क कहां बनाया गया। लोगों को आग से जलने से बचने के लिए फायर पार्क के बारे में बताया गया। ये आपका कहां पर बनाया गया था? उड़ीसा के भुवनेश्वर में। देश का पहला फायर पार्क कहां बना था? उड़ीसा के भुवनेश्वर में। देश का पहला टायर पार्क कहां बनाया गया था? टायर पार्क मतलब टायर से यहां पर कई सारी चीजें डेवलप की गई, वो है वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में। देश का पहला पॉलिनेटर पार्क कहां पर बना गया? परागकरण पार्क, परागीकरण पार्क, देश का पहला पॉलिनेटर पार्क आपका उत्तराखंड में है, है ना। और देश का पहला कवक गार्डन, देश का पहला कवक पार्क ये कहां पर बनाया गया? ये आपका उत्तराखंड में बनाया गया। देश का पहला मॉस गार्डन, देश का पहला मॉस गार्डन भी आपका उत्तराखंड में ही बनाया गया। बाकी सारे उत्तराखंड में है, बाकी फायर पार्क उड़ीसा में है, टायर पार्क आपका वेस्ट बंगाल में, बाकी सब जो भी पार्क है वो उत्तराखंड में, ठीक है। लाइकेन पार्क, पॉलिनेटर पार्क, ये सब उत्तराखंड में। तो केवल दो याद रखना, फायर पार्क उड़ीसा में, टायर पार्क वेस्ट बंगाल में। और ये अब जैव विविधता पार्क ये कहां पर होगा? हिमाचल प्रदेश में होगा। हिमाचल प्रदेश के बारे में आपको पता ही है कि 100% एलपीजी प्राप्त करने वाला हिमाचल प्रदेश जो है वो देश का पहला राज्य हो गया है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश जो है वो 15 अप्रैल को अपना स्टेटहुड डे मनाता है। इंडिया का पहला मॉन्क फ्रूट कल्टीवेशन कहां पे? हिमाचल प्रदेश में शुरू हुआ। दालचीनी की संगठित खेती करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश है। हींग की खेती करने वाला पहला राज्य कौन सा है? वो हिमाचल प्रदेश है। 100% एलपीजी कवरेज वाला भी हिमाचल प्रदेश है। अटल सुरंग जो है वो हिमाचल से ही शुरू होती है। आगे बात करते हैं, कैपिटल हिमाचल की शिमला है, गवर्नर राजेंद्र आर्लेकर हैं, जयराम ठाकुर चीफ मिनिस्टर हैं। National park great Himalayan national park, Pin valley national park. यहां पर स्टेटहुड डे की बात करें तो 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश जो है वो पूर्ण राज्य का दर्जा पाया था। हिमाचल प्रदेश में एक है पौंग डैम। आप मुझे बता सकते हैं पौंग डैम किस नदी पर बना हुआ है? क्योंकि इसमें अभी हाल ही में जल पक्षी की गणना की गई थी। जल पक्षी की क्या की गई थी? जनगणना, जो जलीय पक्षी होते हैं उनकी जनगणना की गई थी यहाँ पर पौंग डैम में। पौंग डैम जो है जिसे महाराणा प्रताप सागर बांध भी कहा जाता है, ये किस नदी पर बना हुआ है? ध्यान रखिएगा पौंग डैम जो है ये ब्यास नदी पर बना हुआ है। ये किस नदी पर बना हुआ है? ये आपका हिमाचल प्रदेश है। कहां गया? ये आपका हिमाचल प्रदेश है ऊपर। हिमाचल, गजब बर्फ पड़ रही है अभी भी यहाँ पर, इसी वजह से ठंडी कम नहीं हो रही। हाल ही में भारतीय महिला टीम की किस खिलाड़ी ने, बल्लेबाज ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो इनका नाम है वी आर वनिता। वी आर वनिता ने 31 वर्ष की आयु में संन्यास की घोषणा कर दी है। झूलन गोस्वामी यहां पर लिखा हुआ है। झूलन गोस्वामी अभी हाल ही में चर्चा में रही थी क्योंकि इनको लीजेंड लीग क्रिकेटर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। Legend league cricket, legend league cricket जो हुआ था ये किन टीमों के बीच में हुआ था? ये तीन टीमों के बीच में हुई। इंडियन महाराजा, एक टीम इसमें क्या थी? इंडियन महाराजा। वीरेंद्र सहवाग खेलने वाले थे पर बाद में नहीं खेले। एक है आपकी एशियन लॉयन, एशियन लॉयन। दूसरी तीसरी टीम का नाम था वर्ल्ड जायंट्स, वर्ल्ड जायंट्स। और ये प्रतियोगिता किसने जीती? ये प्रतियोगिता वर्ल्ड जायंट्स ने जीती एशियन लायन को हराकर। इंडियन महाराजा पहले ही बाहर हो गए थे। तो ये प्रतियोगिता किसने जीती? वर्ल्ड जायंट्स ने जीती। लीजेंड लीग क्रिकेट में क्या हुआ था? ये ओमान में खेली गई थी, पहला संस्करण था। इसमें जो पुराने पुराने बुढ़े हो चुके खिलाड़ी हैं उनको यहाँ पे खिलाया गया था। नमन ओझा, कुंवर नमन को, मतलब पुराने पुराने जो भी खिलाड़ी हैं। सचिन तेंदुलकर हो रहा था कि शायद खेलेंगे, युवराज सिंह हो सकता हो रहा था खेलेंगे, लेकिन खेले नहीं। तो भाई ओमान में इसका आयोजन किया गया था लीजेंड लीग क्रिकेट में। इसमें लगभग सभी जो अधिकारी स्तर पर लोग थे वो सभी महिलाएं थी। झूलन गोस्वामी को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। वी आर वनिता ने संन्यास ले लिया। अभी हाल ही में स्मृति मंधाना को women cricketer of the year चुना गया। स्मृति मंधाना को क्या चुना गया? Women cricketer of the year ICC द्वारा चुना गया। आप मुझे ये बता दो, आईसीसी द्वारा men cricketer of the year किसे चुना गया? आईसीसी द्वारा men's cricketer year of the year किसने चुना है? आईसीसी द्वारा men's cricketer of the year कैसे चुना गया? तो वी आर वनिता ने छह एक दिवसीय और सोलह टी ट्वेंटी अंतरराष्ट्रीय मैच खेले हैं और उन्होंने 2014 में श्रीलंका के खिलाफ एक दिवसीय मैच में राष्ट्रीय टीम में पदार्पण किया था और अब उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। शाहीन अफरीदी, कौन है शाहीन अफरीदी? कौन सा विश्वविद्यालय एनबीए मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय बन गया? देखिए आईआईटी जो है उनको एनबीए की एक्रेडिटेशन पहले से प्राप्त होती है। ये एक तरह का मान्यता प्राप्त सर्टिफिकेट है, यानी अगर आप यहाँ से एमबीए करते हैं, यहाँ से बीटेक करते हैं तो आपकी जो डिग्री है वो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर उसको मान्यता प्राप्त हो गई है। यह है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी देश का पहला ऐसा विश्वविद्यालय है, यानी कि आप इसे मान सकते हैं टॉप मोस्ट विश्वविद्यालय है, जिसे नैक का भी ए प्लस सर्टिफिकेट प्राप्त है और एनबीए दोनों की मान्यताएं प्राप्त है और एकमात्र विश्वविद्यालय है भारत में। यहाँ की जो डिग्री है अब अंतरराष्ट्रीय स्तर पर मान्य होगी, यानी कि आप किसी भी देश में यहाँ की डिग्री को लेकर चले जाएंगे मान्य हो जाएगी। यूपीटीयू की डिग्री अन्य देशों में मान्य नहीं है, ठीक है। हाँ, टेस्ट प्लेयर जो रूट, बहुत बढ़िया। अब बारी है आज के वन लाइनर की। निम्न में से किस देश ने फरवरी 2022 में आयरन डोम के नौ सैनिक संस्करण सी डोम प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? वो है इजराइल। अबू धाबी में आयोजित 2021 फीफा वर्ल्ड कप का खिताब किसने जीता? चेल्सी ने। भारत और किस देश ने पांच दिवसीय द्विपक्षीय वायुसेना अभ्यास ईस्टर्न ब्रिज सिक्स का आयोजन किया? वो है ओमान। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वर्ष 2022-27 के लिए जैव प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा की? वो है गुजरात। छात्रों के कौशल को प्रखर करने के लिए किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट आरोहण की शुरुआत की है? तो वो है असम। बिहार सरकार ने शहीद दिवस की स्थिति को मनाने की घोषणा की 15 फरवरी को। हाल ही में किस राज्य सरकार ने संत रविदास स्वरोजगार योजना लॉन्च करने की घोषणा की है? वो है मध्य प्रदेश। किसानों को ब्लॉक स्तर पर मौसम की जानकारी किसान ऐप किस आईआईटी ने लॉन्च किया है? आईआईटी रुड़की। और नदियों के लिए नाइट नेविगेशन मोबाइल ऐप कौन सा राज्य कर रहा है? आसाम कर रहा है। और सरकार ने राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान रूसा को कब तक जारी रखने की बात की है? 31 मार्च 2026 तक।
भारत का जम्मू कश्मीर में भारत का पहला केबल रेल ब्रिज बना रहा है, इसकी लंबाई कितनी है? चार सौ तिहत्तर दशमलव पच्चीस मीटर है। हिमालय में विलुप्त हो रही जड़ी बूटियों के संरक्षण के लिए पहला जैव विविधता पार्क कहां पे बनाया जा रहा है? हिमाचल प्रदेश में। और किसने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से घोषणा कर दी है? भारतीय महिला टीम की बी आर वनिता। और एनबीए का मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन बना है? आपका चंडीगढ़ विश्वविद्यालय बना है। ठीक है, अब बारी है कल के प्रश्न की। कल पूछा गया था कि निम्नलिखित में से जो हमारा सेंटर, स्ट्रॉन्ग सेंटर है, उसकी अवधारणा किस संविधान से ली गई है? तो सही उत्तर है उसका कनाडा। और बहुत डिटेल में उत्तर किया है। भारत के संघीय ढांचे की तरह कनाडा का भी संघीय ढांचा है, जहां पर केंद्र ज्यादा शक्तिशाली प्रतीत होता है। हमारे संविधान निर्माताओं ने कनाडा से इसी विशेषता को भारतीय संविधान में शामिल किया। देश का बड़ा आकार और सामाजिक विविधता के कारण इस विशेषता को शामिल किया गया। ऐसे तो भारत के संविधान का स्वरूप संघीय है, लेकिन अगर कभी केंद्र और राज्य में किसी मुद्दे पर अनबन की स्थिति पैदा होती है तो केंद्र का कानून सर्वोपरि माना जाएगा, जिसके कारण हम भारतीय संविधान को क्वासी फेडरल कहते हैं। इसके अलावा ऐसा कानून जिनका जिक्र भारत के संविधान में नहीं है, वो रेजिडुअल पावर्स के रूप में केंद्र को मिलती है, जिसे केंद्र कानून बना सकता है। Father of Indian constitution B R Ambedkar, सलाहकार B N Rao. Very good Ravi. आज का प्रश्न है कि जो हनी होता है ना, हनी, उसमें कौन सी शर्करा होती है? आपके शहद में कौन सी शर्करा होती है बताइए। एक बार वीडियो शेयर कराइएगा, खूब कस के शेयर किया करें भाई, लाइक भी कम है। तो उसमें कौन सी शर्करा होती है ये आपको आज के वीडियो के कमेंट सेक्शन पर लिखकर बताना है। इस क्लास की पीडीएफ आपको रीजनिंग बाय rahul mishra के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वहां पर मिल जाएगी। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.